Hello dear student, welcome to PhysicsNama. आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 Science का चैप्टर लाइट का Exercise 7 and 8 को सॉल्व करेंगे। तो आइए हम लोग सबसे पहले Exercise 7 को सॉल्व करते हैं। We wish to obtain an erect image of an object using a concave mirror of focal length 15 centimeter. हमें एक Concave Mirror दिया गया है और जिसका Focal Lenght है 15 सेंटीमीटर, और इस Concave Lens को यूज करके, सॉरी Concave Mirror को यूज करके हमें एक erect image बनाना है। What should be the range of distance of the object from the mirror? तो हमें यह बताना है कि हम कितनी रेंज तक object को mirror से कितनी रेंज तक रख सकते हैं ताकि उसका जो image बने वह erect बने। और साथ में हमें यह भी बताना है what is the nature of the image, और image का नेचर बत, बताना है। नेचर यानी image का साइज क्या होगा, लार्ज होगा या स्मॉल होगा, रियल होगा या वर्चुअल होगा। Is the image larger और smaller than the object? Draw a ray diagram to show the image formation in this case. तो आइए हम लोग इसको देखते हैं। यह एक Concave Mirror है, ये इसका Pole है और इसका फोकल पॉइंट है और इसका Centre of Curvature है। जो फोकल पॉइंट के यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस है उसका डबल डिस्टेंस रहेगा Pole से Centre of Curvature का। तो हम क्या करते हैं कि एक object को रखते हैं Pole और फोकस के बीच में object को रखते हैं। यह इसका अपर साइड है object का और लोअर साइड है। तो जो इसका image फॉर्म होगा, देखिए कैसे फॉर्म होगा। हम लोग image formation of concave mirror देखे थे कि image formation के लिए क्या करते हैं, object का जो अपर एंड है वहां से एक रे को पास करेंगे जो इसके Pole से, mirror के Pole से Pole की तरफ पास करेंगे। तो यह क्या है, रिफ्लेक्ट होने के बाद इस डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। और यह देखने पर क्या लगेगा कि mirror के बिहाइंड, mirror के पीछे से इस डायरेक्शन से यह आ रहा है। और दूसरा एक रे को लेंगे जो इस डायरेक्शन में जा रहा है। यह डायरेक्शन कैसा लेंगे कि यह जो रिफ्लेक्ट होने के बाद जो Centre of Curvature है उस डायरेक्शन में यह रिफ्लेक्ट होने के बाद वापस उस डायरेक्शन में आए। तो यह जो रे है यह मालूम चलेगा कि इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन से आ रहा है, जो mirror के पीछे इस डायरेक्शन से आ रहा है। तो जो यह दो पॉइंट है, यहाँ से यह जो पॉइंट है object का, यहाँ से जो दो रे गया, यह दोनों कहाँ पर मिल रहा है, लग रहा है कि यहाँ से यह मिल रहा है, यहाँ पर मिल रहा है और दोनों रे इस डायरेक्शन में वापस आ रहा है। तो जो ए का जो image होगा, पॉइंट ए का जो इमेज फॉर्म होगा इस पॉइंट पर फॉर्म होगा, और बी का जो इमेज फॉर्म होगा इस पॉइंट पर फॉर्म होगा। तो आप देख रहे हैं कि अगर Pole और फोकल पॉइंट के बीच में अगर हम object को रख रहे हैं तो इसका image mirror के बिहाइंड बन रहा है और साइज में लार्जर हो रहा है, लार्जर है और साथ में erect भी है। तो अब आइए हम देखते हैं, in case of concave mirror only in case if object is placed between the pole and principal focus of the mirror, image is formed virtual, erect and larger than object. In other position image is real. तो सिर्फ ये जो पोजीशन है Pole और फोकस के बीच में हम कहीं भी अगर object को रखेंगे तो जो इसका इमेज फॉर्म होगा या बिहाइंड the mirror बनेगा और साथ में erect बनेगा और लार्जर देन object बनेगा। ले और इसके बाद अगर फोकल पॉइंट के बाद अगर इस डायरेक्शन में हम कहीं भी object को रखेंगे तो जो इमेज फॉर्म होगा वह वर्चुअल नहीं होगा, वह रियल होगा और साथ में वह इन्वर्टेड होगा। तो आइए हम लोग इसको भी देखते हैं। Concave Mirror में अलग अलग पोजीशन पर हम object को रखते हैं तो उसका इमेज कहाँ पर बन रहा है। अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको अगर हम इसके पहले हम लोगों ने object को यहाँ रखा था, अब थोड़ा सा फोकस किए करीब लेकर जाते हैं तो इसका देखिए इमेज कैसे बन रहा है। ऐसा ही इमेज रे को ऐसे ही हम लोग भेजेंगे, एक रे को Pole से भेजेंगे और दूसरा जो Centre of Curvature है रिफ्लेक्ट होने के बाद उस डायरेक्शन में आना चाहिए। और देखिए यह जो इमेज फॉर्म हो रहा है अभी यहाँ पर बन रहा है, बिहाइंड the mirror बन रहा है, लेकिन अभी साइज में यह जो पहले वाला जो इमेज का जो साइज था उससे भी यह बड़ा साइज बना। अब तीसरे हम क्या देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम Pole से फोकस की तरफ object को शिफ्ट कर रहे हैं उसका जो साइज है, इमेज का साइज है, वह इंक्रीज करते जा रहा है। Object से तो बड़ा है और साइज में और इंक्रीज करते जा रहा है और यह वर्चुअल, वर्चुअल है। अब हम फोकस पर अगर object को रखते हैं तो क्या होगा, हम शिफ्ट करके देखिए इसको एक बार और देख लीजिए। ये अगर हम ये object यहाँ पर है तो इसका इमेज यहाँ फॉर्म हो रहा है और हम शिफ्ट करते हैं इसको फोकस की तरफ object को शिफ्ट करते हैं तो इमेज क्या है और पीछे की तरफ वो इमेज और पीछे की तरफ वह शिफ्ट होते जा रहा है, behind the mirror image shift होते जा रहा है और इसका साइज इंक्रीज करते जा रहा है। और फोकस पर जब हम object को रखेंगे तो क्या होगा, यह इसका अब इमेज इन्फिनिटी पर बनेगा, या बिहाइंड the mirror image नहीं बनेगा, अब इन्फिनिटी पर बनेगा। जिस साइड में object है उसी साइड में इन्फिनिटी पर बनेगा। अब हम फोकस और Centre of Curvature के बीच में हम अगर इमेज को ले जाते हैं या अगर इस डायरेक्शन में हम इमेज को शिफ्ट करते हैं तो यहाँ से आप जैसे ही शिफ्ट करेंगे तो इसका जो इमेज है यह Centre of Curvature के बियॉन्ड बनेगा और जैसे जैसे हम इस डायरेक्शन में इमेज को, सॉरी object को लेकर जाएंगे, इमेज इस डायरेक्शन में शिफ्ट होगा। आइए इसको देखते हैं। या ये object को इस डायरेक्शन में शिफ्ट कर रहे हैं तो इमेज इस डायरेक्शन में शिफ्ट कर रहा है, लेकिन जो शिफ्ट कर रहा है, आइए देखिए अभी साइज बड़ा था इसका, object का साइज, सॉरी इमेज का साइज बड़ा था, और जैसे जैसे यह राइट डायरेक्शन में आ रहा है इसका साइज डिक्रीज होते जा रहा है, और जैसे ही यह Centre of Curvature पर आ रहा है दोनों का साइज इक्वल हो रहा है, तो यहाँ दोनों का साइज इक्वल हो जा रहा है, और लेकिन इमेज क्या है, इन्वर्टेड है और यह रियल है। अब हम और object को शिफ्ट करते हैं, Centre of Curvature के बियॉन्ड शिफ्ट करते हैं, तो आप क्या देख रहे हैं कि जो इमेज है वह फोकस की तरफ शिफ्ट हो रहा है, साथ में इसका साइज जो object का साइज है उसे डिक्रीज करते जा रहा है। तो आप लोगों ने यह देख लिया कि इसमें Concave Mirror में अलग-अलग पोजीशन पर इमेज कैसे फॉर्म हो रहा है, और इसका यह टेबल है, अलग-अलग पोजीशन पर object को रखे हैं तो उसका इमेज कहाँ फॉर्म होगा इस टेबल में दिया गया है। तो बाकी सब पोजीशन पर देख रहे हैं रियल और इन्वर्टेड बन रहा है, सिर्फ एक पोजीशन है जो बिटवीन Pole और फोकस के बीच का है, तो उसमें इमेज बिहाइंड the mirror बन रहा है और साइज में लार्ज बन रहा है, साइज में बहुत बड़ा बन रहा है और वर्चुअल और erect बन रहा है। तो यह क्वेश्चन नंबर 7 समाप्त हुआ है। अब हम लोग Exercise 8 को लेते हैं। Nature of the type of mirror used in the following situation. हमें बताना है कि जो mirror है हम कौन सा mirror, कन्वेक्स mirror या Concave Mirror को यूज करेंगे। यह तीन सिचुएशन दिया गया है, इसमें हमें बताना है। पहला है headlights of a car, car का जो हेडलाइट्स है उसमें हम कौन सा mirror को यूज करते हैं। Concave mirror are commonly used in vehicles headlights, torches and search lights and get powerful parallel beam of light. आइए इसको देखते हैं। एक Concave Mirror है तो इसका जो फोकस है वहां पर हम बल्ब को रखते हैं, तो यहाँ से जो भी लाइट इस mirror की तरफ जाएगा वो रिफ्लेक्ट होने के बाद पैरेलल जाएगा। देखिए जो भी लाइट है यहाँ से जा रहा है और mirror से टकराने के बाद वो रिफ्लेक्ट हो रहा है, रिफ्लेक्ट होकर यह पैरेलल जा रहा है। तो जो पैरेलल लाइट जो जाएगा वह क्या है, वह बहुत दूर तक जाएगा, बहुत दूर तक जाएगा तो कार का ड्राइवर को वह बहुत दूर तक का object वह देख सकता है। तो इसके लिए जो कार का हेडलाइट है उसके अंदर में वह कन, Concave Mirror का यूज किया जाता है। जैसे ये हेडलाइट है तो इसके अंदर का जो पार्ट है, जो जिससे लाइट रिफ्लेक्ट होता है वह Concave Mirror की तरफ तरह होता है। तो इसमें जो बल्ब लगा रहेगा वह इसके फोकस पर लगा रहेगा, जो यह जो फोकस है वहां पर बल्ब है तो इसमें भी जो बल्ब का पोजीशन रहेगा उसके फोकस पर रहेगा। और यहाँ से जो भी लाइट रिफ्लेक्ट होगा ये टकराएगा Concave Mirror पर, और रिफ्लेक्ट होने के बाद पैरेलल बीम की तरफ जाएगा, या जो पैरेलल बीम है उस तरह जाएगा, वह बहुत दूर तक जाएगा, इसलिए ड्राइवर को बहुत दूर तक दिखाई देगा। तो हेडलाइट्स में Concave Mirror यूज होता है। अब Side rea view के लिए हम कौन सा मिरर को यूज करते हैं, या कार का साइड व्यू मिरर है, इसमें देखिए convex mirror are preferred because they always give an erect though diminished image. इसमें कन्वेक्स मिरर का यूज होता है। क्यों? कन्वेक्स मिरर हमेशा जो उसके object का इमेज बनाएगा वह हमेशा erect रहेगा, यानी सीधा इमेज बनेगा, और लेकिन वह साइज में छोटा होगा। साइज में छोटा होने के बावजूद भी हम क्या करते हैं, ये कन्वेक्स मिरर ही यूज करते हैं, क्योंकि इसका जो इमेज होता है वह, वह erect होता है। अगर Concave Mirror यूज करेंगे तो अलग अलग पोजीशन पर, किसी पोजीशन पर object का साइज erect होगा और किसी पर इन्वर्टेड होगा, जैसे हम लोगों ने पिछले एक्सरसाइज में देखा। तो इसीलिए हम लोग कन्वेक्स मिरर को यूज करते हैं। Also they have a wider field of view as they are curved. यह कर्व रहता है, साइड साइड में कर्व रहेगा तो यह वाइडर रेंज को कवर करेगा, यानी इस साइड में भी जो object होगा उसको भी कवर कर लेगा, अगर इस साइड में भी जो object है उसको भी कवर कर लेगा। और प्लेन मिरर में क्या रहता है, सिर्फ इसका जो सामने का जो रहेगा उसको ही कवर कर पाएगा। Thus, convex mirror enable the driver to view much larger area than would be possible with a plane mirror. तो इसीलिए ड्राइवर को बहुत वाइड रेंज का object देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें एक सावधानी यह बरतनी चाहिए कि जो इमेज है वह बहुत ही नजदीक दिखाई देता है। Image are nearer than it appears. तो जो इमेज रहेगा वह नजदीक दिखाई देगा, वो उसके एक्चुअल पोजीशन से वह नजदीक दिखाई देगा। अब हम थर्ड लेते हैं सोलर फर्नेस। सोलर फर्नेस में किस टाइप का मिरर यूज होता है। देखिए इस बिल्डिंग में क्या किया गया है कि ये यह Concave Mirror साइज का इसमें लगा दिया गया है, सोलर पैनल लगा दिया गया है। तो इसे जो रिफ्लेक्ट होगा लाइट, या लाइट रिफ्लेक्ट होकर इस पॉइंट पर आ रहा है। इसमें क्या होता है कि सन बहुत दूर है तो वहां से जो भी लाइट है वह पैरेलल आएगा और पैरेलल लाइट आएगा और इससे टकराएगा। तो हम जानते हैं कि Concave Mirror में जो पैरेलल पैरेलल रे आता है वह टकराने के बाद, रिफ्लेक्ट होने के बाद वह फोकस पर, जो मिरर का फोकस है उस पॉइंट पर जाकर कन्वर्ज होता है। तो इसमें जितना भी रे आएगा, कहीं से भी टकराएगा, इसका फोकस इस पॉइंट पर है, तो यहाँ पर आकर यह कन्वर्ज होगा। तो बहुत सारा लाइट का बीम इस पर यहाँ पर आके मीट करेगा। Concave mirror rays come from sun and converge at the focus of the mirror. They are parallel rays produce heat and the solar furnace get heated up. तो यहाँ पर जो सोलर फर्नेस को रखा गया है वह क्या है, सन के रेक में जो एनर्जी है उसके कारण यहाँ इसमें हीट हो जाएगा और उस हीट को हम लोग अलग-अलग पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। तो जो Concave जो सोलर फर्नेस है उसका जो शेप होगा वह किस टाइप का होगा, Concave Mirror की तरह होगा। तो आज का यह वीडियो समाप्त हुआ। अगर आपको यह पसंद है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.